हेलो डियर स्टूडेंट, मैं Paramveer Singh आप सभी का स्वागत करता हूं doctors adda के यूट्यूब लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, अगर आप NEET 25 को टारगेट करने जा रहे हैं तो नो डाउट इस समय कई सारे आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहे होंगे कि क्या NEET 25 काफी Difficult होगा। हो सकता है NEET 25 computer based test हो या फिर आईआईटी की तरह, आईआईटी का जो एग्जाम होता है उसकी तरह यहाँ पे दो पार्ट में, दो फेजेस में नीट का एग्जाम देखने को मिले, प्री और मेंस के जैसा। या फिर आपके मन में ऐसा भी सवाल आ रहा होगा, हो सकता है कि इस बार कुछ क्राइटेरिया लगा दे कि भाई 75% तक अगर आपके बोर्ड्स में मार्क्स नहीं आ रहे तो आप नीट के एग्जाम को नहीं दे सकते। इस तरीके के सवाल हो सकता है किसी किसी के मन में उठ रहे हो और किसी का मन में एकदम क्लियर भी हो चीजें कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होने वाला। ये सारे ही पॉइंट आज की इसी वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा, सो that आप NEET 25 को बेझिझक, बिना परेशानी के, बिना किसी माइंड में क्वेश्चन को रखे हुए अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर सकें, राइट। तो एक एक करके इन क्वेश्चंस को उठाते हैं। सारे ही क्वेश्चन जो आपके NEET 25 के एग्जाम में आने वाली अड़चने कह सकते हैं या माइंड में जो क्वेश्चन हो सकते हैं उनको हम एक एक करके बारीकी से समझते हैं। सबसे पहला एक ये सवाल जो उठ रहा है, क्या NEET 25 computer based test होगा? पहली बात यहां पे समझ लो, अभी तक कोई ऑफिशियल ऐसा एनटीए के तरीके तरफ से कोई भी कंफर्म ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं आई है कि हाँ NEET 25 computer based होगा। बट यहां पे एक चीज ध्यान देने वाली है कि प्रपोजल जरूर यहां पे प्रेजेंट किए गए हैं कि जो NEET 25 का जो पेपर है इसमें आप एक चीज नोटिस करेंगे कि ये प्रपोजल आया है, ये जस्ट प्रपोजल है, ये फिक्स नहीं है, ये कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं है, बट प्रपोजल है कि NEET 25 का एग्जाम दो चरणों में हो सकता है, टू फेजेस में हो सकता है, टू फेजेस, जहां पे आपको एक प्री वाला देखने को मिलेगा और एक मेंस देखने को मिलेगा। जो प्री एग्जाम होगा ये आपका pre exam no doubt NTA ही कराएगी, इसको कराने के लिए रेस्पॉन्सिबल एनटीए ही होगी और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बेसिस पे ये क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट किया जाएगा और ये नो डाउट आपकी हार्ड कॉपी पे ही रहेगा। ये अगेन एक प्रपोजल प्रेजेंट किया गया है, ये कोई ऑफिशियल नहीं है, राइट। और मेंस का जो एग्जाम होगा इसको एनटीए नहीं कराएगी, इसको या तो मान लीजिए सीबीएसई हो सकता है कराए, इसको सीबीएसई करा सकती है, सीबीएसई करा सकती है, या फिर इसको एम्स, जैसे एम्स दिल्ली पहले कराया करती थी वो करा सकती है, या कोई और जो गवर्नमेंट बॉडी है वो इसको हो सकता है कराए, बट एनटीए नहीं कराएगी। और इसमें कहने को आ रहा है, यहां पे कहने को आ रहा है कि यहां पे जो हमारा एग्जाम होगा वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हो सकता है। वो कैसा हो सकता है? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो सकता है, क्योंकि जो नीट के एग्जाम में अपीयर होने वाले बच्चों के जो नंबर है वो अगर आप देखें तो इस बार 24 लाख थे, और 24 लाख मुझे नहीं लगता एक समय पर इतने सारे कंप्यूटर ही अवेलेबल होते होंगे, कंप्यूटर फैसिलिटी अवेलेबल होती होंगी कि एक समय पर 24 लाख बच्चे एग्जाम दे पाए। इसी बात को और फिल्टर आउट करने के लिए कि ऐसा कर सकते हैं कि पहले हमने प्री करा लिया, जो ऑब्जेक्टिव है उसको हमने ऑफलाइन मोड में करा लिया, फिर वहां से बच्चे जो छट जाएंगे, आपके पास जो बचे हुए बच्चे, जो 10 लाख के करीब बच्चे आएंगे, उनका हम क्या करा सकते हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट करा सकते हैं, और उनको हो सकता है एनटीए ना कराए। ये सारी चीजें अगेन मैं मेंशन कर रहा हूं, प्रपोजल है, कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं है।
दूसरा एक सवाल कि क्या 75% का क्राइटेरिया लग जाएगा क्लास ट्वेल्थ में लाने का, जैसा कि आईआईटीज के एग्जाम में होता है? तो देखो अगेन मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूं, कोई भी ऑफिशियल इस तरीके का नहीं आया हुआ है, कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया जिससे आप ये मान लो कि 75% होगा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। हाँ, यहाँ पे इस इंफॉर्मेशन को जरूर याद रखिए जो पुरानी इंफॉर्मेशन है कि भाई अगर आप जनरल कैटेगरी के मेंबर हैं, अगर आप, ये बिल्कुल भी अलाउ नहीं, एप्लीकेबल नहीं है, या ना ऐसा कोई नोटिस आया। हाँ, ये जरूर बात है कि अगर आप जनरल के हैं या फिर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के मेंबर हैं तो इन कैटेगरी के मेंबर के लिए जो नंबर, जो परसेंटेज बोला गया है वो 50% है। वो क्या है, 50% आपके मार्क्स आने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में, पीसीबी में आपका 50% होना चाहिए, राइट। ये एक क्राइटेरिया जरूर है। और वो बच्चे जो ओबीसी वाले हैं या फिर एसटी एससी वाले मेंबर हैं या फिर फिजिकली हैंडीकैप वाले मेंबर है, उनके लिए 40% का क्राइटेरिया रखा गया है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में। ये क्राइटेरिया यहाँ पे मेंशन्ड है। और इस बार नॉन बायोलॉजी वाले या जिन्होंने बायोलॉजी ऑप्शन में ली हुई है वो बच्चे भी अपीयर हो सकते हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो पहले से अवेलेबल है वही लागू होगी, कोई भी ऑफिशियल ऐसा नोटिस नहीं आया जिसमें 75% का क्लेम किया जा रहा है, राइट। ये सारी चीजें ऐसा नहीं है मैं अलग से कुछ बता रहा हूं, इस तरीके के हो सकता है क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहे हो जो इस वीडियो में क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और इसी तरीके के क्वेश्चन कि नंबर ऑफ अटेम्प्ट, अभी भी जैसा कि पहले होता था कि अनलिमिटेड अटेम्प्ट आप देख सकते हैं, इसमें कोई एज लिमिट नहीं है, अनलिमिटेड, ये अनलिमिटेड आप दे सकते हैं। हाँ, बट यहां पे एक मिनिमम एज लिमिट जरूर है, यहां पे आप मिनिमम एज लिमिट जरूर मेंशन करेंगे, दैट इज 17 ईयर। आप 17 साल से ऊपर के जरूर होने चाहिए और आपका ट्वेल्थ में आप अपीयरिंग होने चाहिए या फिर ट्वेल्थ आपका क्वालिफाई हो गया हो, ये जरूर एक क्राइटेरिया है यहाँ पे, अदरवाइज आप अनलिमिटेड यहाँ पे अटेम्प्ट दे सकते हैं। अगर ऐसे भी सोच के देखें कि जो एनटीए है या जो ऑर्गेनाइजिंग बॉडी है इसको करीब करीब दो करोड़ से, करीब करीब दो करोड़ से और ऊपर ही इतना सारा अमाउंट करीब करीब इनका लग जाता होगा एग्जाम को कराने में, और इनको मिलता कितना है? अगर ये अगर यहाँ पे क्राइटेरिया लगा देंगे ना कि बस इतने इतने दे सकते हैं तो इनको इतना अमाउंट ही नहीं मिल पाएगा, राइट। इसीलिए खुली छूट देते हैं कि जितने बच्चों को देना हो सारे बच्चे भर जाओ, सारे बच्चे बस फॉर्म भरते रहो, हमारे पास पैसे आते रहे। ये वाला भी एक नियम यहाँ पे चलता है, राइट। आगे देखो Difficulty Level, इस पे बहुत सारे बच्चे सवाल कर रहे हैं कि सर NEET 25 का जो पेपर है क्या उसका Difficulty Level बहुत ज्यादा होगा? तो इसका आंसर मैं यही बोलूंगा कि यस, Difficulty Level तो रहने वाला है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। क्योंकि अगर इस बार NEET 24 के एग्जाम को देखें तो मतलब अगर शुरुआत की कंडीशन देखो तो 67 ए I R one, बाद में घटा के सारे ग्रेस मार्क्स हटा के और सारी चीज हटा के फिर भी 17 ए I R one, तो ये कोई छोटी मोटी बात तो है नहीं। और इस बात को एनटीए खुद अपने माइंड में लेके चलेगा कि इस बार का जो पेपर बनाना है वो will not be easy exam. Exam easy नहीं होने वाला। हाँ, बट एक चीज जो अच्छी रहने वाली है इस बार के एग्जाम में वो ये कि काफी हद तक हम ये मान के चल सकते हैं, श्योर हो सकते हैं कि पारदर्शिता जरूर होगी। वो एग्जाम जो होगा वो काफी फेयर जरूर होगा। फेयर NEET की हम जरूर इस बार गुहार कर सकते हैं, क्योंकि खुद सुप्रीम कोर्ट ने इस बार अच्छे से लताड़ दिया है, कह सकते हैं एनटीए को कि भाई अगर तुमने इस मोमेंट पे आके अब ज्यादा और बदतमीजी की या और ज्यादा बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया तो फिर आपको झेलना पड़ सकता है, क्योंकि इस बार ऑलरेडी पानी सर के ऊपर जा चुका था। एंड जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने खुद ये चीज एडमिट की थी कि हाँ भाई तुम लोगों ने मेल प्रैक्टिसेस की हैं और भर भर के की हैं। वो तो मैं बस इसलिए नहीं करा रहा एग्जाम कि भाई दोबारा से इतने सारे बच्चे दोबारा से सफर करेंगे, बस उस बात का लिहाज करके एनटीए को छोड़ा गया है, अदरवाइज एनटीए पे कई सारे क्लेम लगे हैं। तो अब इस बात पे हम जरा चर्चा कर लेते हैं कि अगर Difficulty Level रहने वाला है तो किस तरीके से Difficulty Level रहेगा और हमको किस तरीके से एग्जाम को प्रिपेयर करना है। देखो डिफिकल्टी का जो लेवल रहेगा, डिफिकल्टी का जो लेवल है, नो डाउट डिफिकल्टी का लेवल कैसे बढ़ाया जा सकता है कि आपसे ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाए, ट्रिकी एंड कंसेप्चुअल क्वेश्चन। यहां पे आपसे हो सकता है ट्रिकी और कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाए। ट्रिकी और कंसेप्चुअल क्वेश्चन कैसे, जैसे ट्रिकी क्वेश्चन में क्या कर दिया कि मान लो सुपीरियर ओवरी किन किन एग्जाम्पल में मिलेगी, मान लो नीचे छह एग्जाम्पल दे दिए, अब आपको पता होना चाहिए सुपीरियर ओवरी किस किस में है। एग्जाम्पल में से हो सकता है तीन में सुपीरियर ओवरी हो, तो ऑप्शन क्या देगा वन टू थ्री फोर। अब आपको पता होना चाहिए किस किस में सुपीरियर ओवरी है। तो ये क्वेश्चन घुमा के बहुत ट्रिकी बना दिया गया है। कंसेप्चुअल क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो जेनेटिक्स का कोई क्वेश्चन मान लीजिए दे दिया और जेनेटिक्स में वहां पे पूछा गया है कि भाई ये मेंडेलियन डिसऑर्डर है और इसमें कौन सी कंडीशन लगेगी, तो आपकी जो कंटेंट लर्निंग की जो स्टेप है ना वो आपको और स्ट्रेंथ करके रखनी पड़ेगी और ज्यादा अपनी मजबूत करके रखनी पड़ेगी। तो इस बार जो क्वेश्चन आने के चांसेस हैं ट्रिकी और कंसेप्चुअल क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। आप यहां पे देखेंगे इस बार एसर्शन एंड रीजनिंग वाले क्वेश्चन ज्यादा आएंगे मोर। ऑब्वियस सी बात है अगर Difficulty Level बढ़ाया जा रहा है, स्पेसिफिकली मैं बायोलॉजी की बात करूं तो कैसे बढ़ा सकते हैं, यही कुछ रीजन है। फिजिक्स की बात करूं तो फिजिक्स के मैम आपको जरूर मेंशन करेंगे इस चीज को, अर्शप्रीत मैम और आपके तुषार सर मेंशन करेंगे। वहां पे हो सकता है न्यूमेरिकल का लेवल को चेंज करें या कुछ और बदलाव करें। बायोलॉजी के रेस्पेक्ट में तो यही सारी चीजें हो सकती है जो मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूं कि एसर्शन रीजन, क्योंकि क्योंकि एसर्शन रीजन क्वेश्चन सॉल्व करना इतना आसान नहीं है अनटिल एंड अनलेस आपकी उस पर्टिकुलर टॉपिक में एकदम क्लियरिटी नहीं है, तब तक आप देखोगे कि भाई नहीं कर सकते। और क्या कर सकते हैं असर्शन रीजन के साथ साथ स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन का नंबर बढ़ा सकते हैं। और क्या कर सकते हैं यहाँ पे मैचिंग द क्वेश्चन, मैचिंग क्वेश्चन के नंबर इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये वो तरीके हैं जिससे आप क्या देखोगे कि पेपर का Difficulty Level बढ़ जाएगा। मगर एक जो बात आपको ध्यान रखनी है कि नो डाउट पेपर जो आने वाला है वो आपकी एनसीईआरटी से आने वाला है और आउट ऑफ एनसीईआरटी चीजें नहीं जाती, इस बात का भी हमको ऑलरेडी नॉलेज है, क्योंकि लास्ट में अभी जब रिसेंट रिवाइज जो आंसर की आई हुई है जस्ट दो दिन पहले, आपने उसमें एक चीज और नोटिस की थी कि भाई यही माना गया है कि जो नई एनसीईआरटी में इंफॉर्मेशन दी हुई है वही सही है। तो इस बात को भी हमको अपने दिमाग में लेके चलना पड़ेगा। तो how to prepare पे अब आ जाते हैं कि हमको प्रिपेयर कैसे करना है। देखिए, अगर बायोलॉजी मैं पढ़ा रहा हूं आपको या फिर कोई भी doctors adda की टीम पढ़ा रही है, तो उसका बहुत ही साधारण सा तरीका रहता है कि सबसे पहले हम बहुत ही अपनी साधारण सी भाषा में, लेमैन मैनर में हम एनसीईआरटी को क्या करते हैं, पहले एनसीईआरटी को डिकोड करते हैं। एनसीईआरटी डिकोड करने का मतलब जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है उसको एकदम इजी लैंग्वेज में आपको समझा देना। This is the first step. ये अपनी फर्स्ट स्टेप रहती है। फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, एनसीईआरटी को ओपन करते हैं डिकोड। एनसीईआरटी को एकदम इजी लैंग्वेज में जब आपको समझा दिया जाता है, फिर क्या किया जाता है, रीड एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, फिर होती है भाई एनसीईआरटी की रीडिंग, क्योंकि हमको ये बात पता है कि एनसीईआरटी की हर लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और हर लाइन माइंड में इंप्रिंट होनी चाहिए, माइंड में एकदम छपी हुई होनी चाहिए। And then we come to the question part, question practice. फिर आती है बात क्वेश्चन प्रैक्टिस की, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जब तक आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे, जब तक आप अपने आप को उस पैमाने पे नहीं रख के देखोगे जो आपके एग्जाम में आपको फेस करना है, तब तक आप कहीं ना कहीं प्रोसेस को मिस ही कर रहे हो। इसीलिए then question practice is very important. And final जो एक लास्ट तराजू है जो हमको रख, जिस पे अपने आप को तोलना है, वो है क्वेश्चन प्रैक्टिस के बाद आपके पीवाईक्यू, पीवाईक्यू की proper test series, test series, test series follow करना, क्योंकि ये आखिरी वो पायदान है जो आपको ऑब्वियस सी बात है तय करना ही करना है, क्योंकि टेस्ट सीरीज जब तक आप नहीं लगाएंगे तब तक आप नहीं मान के चल सकते एग्जाम में जो टेम्परामेंट रखना है मुझे, क्या वही मेरा मेंटेन हो रहा है या नहीं। सो ये वो सारी स्टेप्स हैं जिस तरीके से doctors adda की टीम आपको तैयारी कराती है, राइट। और ये प्रॉपर तरीके से स्टेप्स फॉलो की जाएंगी। और अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ मुझे भी प्रॉपर तरीके से तैयारी करनी है, मुझे भी एक शानदार तरीके से एक ट्रैक में रह के पूरे टाइम ऑल द टाइम एकदम हाई एंथुजियाज्म के साथ तैयारी करनी है, तो we are here for you. Doctors Adda की पूरी टीम आपके साथ है and we are here with our JAZZBA BATCH. JAZZBA BATCH में आप क्या देखेंगे कि कंप्लीट जितनी भी चीजें मैंने बताई ऑर्डर में और आपको मिलने वाली है। यहां पे आपको मिलने वाली है भाई इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस।
आप अपने डाउट्स को हैंड रेज करके पूछ सकते हैं। यहाँ पे हैंड रिटन आपको नोट्स मिल जाएंगे, डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस मिलेगी। यहाँ पे अड्डा का डाउट सॉल्विंग पोर्टल भी अवेलेबल है जो आपके डाउट सॉल्व करेगा। यहाँ पे पर्सनल मेंटोरशिप, हमारे इस JAZZBA BATCH की सबसे खास बात है द्रोणा। द्रोणा बोले तो पर्सनल मेंटोर, आपके जो पर्टिकुलर, अ, डाउट्स है ना उसको पर्टिकुलर टीचर सॉल्व करेगा। नॉट ओनली द कि आपके कॉन्सेप्चुअल डाउट आ रहे हैं, आप अपनी लाइफ में भी मतलब चीजें बैलेंस करके चल पा रहे हैं, आप रूटीन फॉलो कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, वो सारी चीजें भी आपके साथ डिस्कस होंगी। और नो डाउट टेस्ट सीरीज भी रहेगी और उसकी एनालिसिस भी होगी। एक ऑनलाइन मैनर में सारी चीजें आपको मेंटेन करके बताने का भी काम यहाँ पे हमारी जो टेस्ट सीरीज है वो करेगी, राइट। और नो डाउट यहाँ पे आपको नीट खजाना भी मिल जाएगा, जहाँ पे प्रीवियस जो हमारे टीचर्स थे उनके लेक्चर मिल जाएंगे। बट इस JAZZBA BATCH में इनरोल करने के लिए आपको 40% ऑफ अगर चाहिए, मतलब ये बैच आपको जस्ट रुपीज वन ट्रिपल नाइन में अगर चाहिए तो आपको एक कोड यूज करना होगा, that is PARAM, right. PARAM sir का कोड यूज करिए, PARAM, इस कोड को लगाइए और 40% आपको ऑफ मिल जाएगा, दैट इज मैक्सिमम ऑफ, ठीक है। सो आज के सेशन को यहाँ पे एंड अप करता हूं। आप कमेंट सेक्शन में और भी आपके जो भी डाउट है, रिलेटेड डाउट है, आप उन डाउट्स को पोस्ट करिए और मैं पर्सनली उनको रिप्लाई करूंगा। अगर हो सकेगा तो मैं आपके लिए फिर से एक और वीडियो लेके आ जाऊंगा जहां पे इस तरीके के आपके जितने भी डाउट होंगे वो मैं कवर अप करा दूंगा। तो इस सेशन में यहाँ पे मैं एंड अप करता हूं, मिलते हैं अगले सेशन में। बाय बाय, टेक केयर और अपना ध्यान रखिए, तैयारी करिए NEET 25 की।